हेलो स्टुडेंट्स आज हम प्लाज्मा डिस्प्ले के बारे में पढ़ेंगे उसकी बरकिंग एडवांटेजिस और डिसडवांटेजिस को भी डिसकस करेंगे तो सबसे पहले प्लाज्मा डिस्प्ले प्लाज्मा डिस्प्ले पैनल इस टाइप आप फ्लैट पैनल डिस्प् जरता है जिनने हम प्लाजमा भी कहते हैं और प्लाजमा डिस्प्लेइज एक कम्प्यूटर वीडियो डिस्प्लेइज इन बिच इच पिक्सल ऑन दी स्क्रीन इस इलिमिनेटेड वाई ये टिनी वीट अफ प्लाजमा और चार्जड गैस समबट लाइक टिनी नियोन लाइट प्लाजमा डिस्प्लेइज एक वीडियो डिस्प्लेइज होता है जिसमें स्क्रीन पर प्रते एक पिक्सल को थोड़ा सा प्लाजमा या चार्जड गैस जस्ट लाइक नियोन गैस द्वारा प्रकासित किया जाता है प्लाज्मा डिस्प्लेइज और थिनर देन के थोर्ड रेस ट्यूब दिस्प्लेइज and brighter than liquid crystal displays LCD तो प्लाज्मा डिस्प्लेइज जो है वो CRT से thinner होते हैं और जो आपका LCD उससे brighter होते हैं नेक्स्ट है प्लाज्मा डिस्प्लेइज बर्किंग काम कैसे करता है when electricity flows into the tube gas atoms crash about inside it and generate invisible ultraviolet light तो जब भी electricity flow होती है किसी ट्यूब में तो उसमें जो gas भरी होती है neon gas है या अधर कोई gas है तो वो crash हो जाती है and generate invisible ultraviolet light और उससे invisible ultraviolet light जो वो परहभेंगने करने जब वो उत्पन होती है the white phosphorus coating turns this invisible light into visible white light और जो white phosphorus coating होती है वो invisible light को visual light में convert कर देती है in a plasma TB किसी भी plasma TB में the cells are a bit like tinnis CFLs only coated with phosphorus that are red blue or green CFL की full form होती है compact fluorescent light CFL बलब भी यूज के जाते हैं तो जो plasma TB होता है उसमें जो cells होते हैं वो just like छोटे-छोटे CFLs tinnis CFLs की तरह होते हैं जिनने phosphorus से coated किया गया होता है जो red green या blue हो सकते हैं नेक्स्ट है advantages of plasma display तो कुछ advantages है फर्स्ट है it can display 16.77 million colors तो जो आपके plasma display है वो सबसे ज्यादा colors डिस्प्ले करती है 16.77 सोलह दसमलब 77 million color जो वो डिस्प्ले करती है सेकंड है इट ओफर्स हाइड रेजलूशन यह हाइड रेजलूशन दिखाती है इट कन डिस्प्ले HDTV compliant signals तो full signal के साथ यह HDTV को डिस्प्ले करती है इट ओफर्स wide screen 16 ratio of 9 display इसकी जो ratio है वो 16 9 ratio होती है किसी भी screen की wide screen जब वो 16 9 ratio में होती है plasma display की it is slim and light in bed हलके होते हैं और slim होते हैं size में बेट में हलके होते हैं और size में slim होते हैं इट offers uniform brightness across the entire screen जो brightness होती है इसकी वो स्क्रीन के हरे corner में बराबर होती है और बढ़ी होती है it is compatible to work with computer तो computer जो आपके monitor होते हैं उनके साथ भी अच्छा काम करती है they can be mounted on the bar like LCD और LED TVs जो जैसे आपके LED होते हैं या LCD होती है उनहीं के तरह इनको भी दिवार पर लटकाया जा सकता है यह लगाया जा सकता है they have high viewing angles जो एंकल होता है वो इसका हाई होता है viewing angle होता है इसलिए जो प्लाज्मा डिस्प्लेइब बढ़ी होती है यह कुछ advantages थी प्लाज्मा डिस्प्लेइब की next disadvantages of plasma display तो कुछ इसकी disadvantages भी है first they have solter life span तो जो सबसे में नुकसान है जो drawback है वो यह है कि जो life span होती है वो solter होती है काम होती है second is prices are very high जो prices होते हैं इसके बड़े हाई होते हैं बड़ी महंगी आपको मिलती है plasma tv displays are not available in size less than 32 inches 32 inches से कम आपको कोई भी plasma display नहीं मिलेगा इसकी जो display का जो size है वो high होता है means 32 इसका minimum size होता है 32 inches से above ही आपको plasma tv जो भो मिलेंगे या plasma display जो भो अबलेबल होंगी तो यह कुछ disadvantages थी plasma display की thank you have a nice day